आज के इस editorial में हम लोग बात करेंगे वेस्ट बंगाल में जो असेंबली इलेक्शन हुए हैं उसके बारे में। जैसा कि आपको पता है कि असेंबली इलेक्शन जो बंगाल में हुए वो आठ चरणों में हुआ था, एट फेज़ में हुआ था और एट फेज़ में होने की वजह से बहुत ही लंबा चला और ये बहुत ही ज़्यादा lengthy हो गया था। इसलिए इसका आप टाइटल देख रहे होंगे, लिखा हुआ है long and tortuous. Long का मतलब होता है बहुत लंबा और tortuous का मतलब होता है complex. Complex को आप और बोल सकते हो जटिल। Complex था, जटिल था, या फिर कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा lengthy था। इसकी चर्चा होगी इसमें, क्योंकि यहाँ पे जो इलेक्शंस हुए हैं वो एट फेजेस में उसको डिवाइड कर दिया गया था, जिसकी वजह से बहुत ही लंबा चला और जिसकी वजह से कई परेशानियाँ उत्पन्न हुई, जिसकी चर्चा इसमें हम लोग करेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, end of multi phase assembly polls. End मतलब समाप्ति, ऑफ किस चीज़ की समाप्ति, मल्टी फेज, कई चरणों में जो असेंबली पोल्स हुए उसकी समाप्ति। Is a matter of relief, एक क्या है, राहत का विषय है, राहत की बात है। आफ्टर the surge, surge का मतलब मैंने बताया था, इसका मतलब होता है increase, increase in COVID nineteen cases, यानी कोविड नाइन्टीन के केसेस में बढ़ोतरी के बाद जो मल्टीफेज असेंबली पोल्स थे उसकी जो समाप्ति हुई है वो एक राहत देने वाली बात है। यानी इससे बहुत ही राहत मिली है, क्योंकि जब तक चुनाव चल रहा था वहाँ पे रैलीज हो रही थी, जिसकी वजह से कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे। अब बात करते हैं आगे। With the eight, eighth phase in West Bengal on Thursday, a long and tortuous election process has concluded in four states and the and one union territory to the relief of most electors and candidates. कहा रहा है कि आठ फेज के वेस्ट बंगाल के चुनाव के साथ, जो कि ऑन थर्सडे ख़त्म हुए, एक लंबा और जो complex, जटिल, lengthy इलेक्शन का जो प्रोसेस था, हैज़ कंक्लूडेड मतलब समाप्त हो गया, और in four states and one union territory. West Bengal का जो चुनाव हुआ उसमें फोर स्टेट्स और ऐसे थे, यानी इंक्लूडिंग वेस्ट बंगाल, जहां चुनाव हो रहे थे, और एक यूनियन टेरिटरी में भी चुनाव हो रहा था, पुडुचेरी में। इसके आज ये समाप्ति हो गई थर्सडे को, एक तरह का रिलीफ लेकर के आया है। किसके लिए? इलेक्टर्स जो चुनाव में भाग ले रहे हैं या चुनाव जो वोट कर रहे हैं चुनने वाले, और कैंडिडेट्स मतलब जो प्रत्याशी हैं उनके लिए, दोनों के लिए राहत की खबर है। The election spectacle, spectacle यहाँ पे चश्मा के लिए नहीं यूज हुआ। अगर स्पेक्टिकल यहाँ पे चश्मे के लिए यूज होता तो ये हमेशा स्पेक्टिकल्स होता है, एस लगा हुआ रहेगा क्योंकि ये पेयर में आता है और हमेशा प्लूरल रहेगा। बट यहाँ पे स्पेक्टिकल का मतलब है दृश्य।
सीन कह सकते हो। तो the election spectacle was overrun. Overrun word का मतलब होता है occupy करना, यानी invade कर लेना, कब्जा कर लेना। तो जो इलेक्शन का जो दृश्य था पूरा का पूरा अगर हम लोग देखें तो उसको कब्जा कर लिया गया था, यानी overrun कर लिया गया था, occupy कर लिया गया था, invade कर लिया गया था कोविड नाइन्टीन के द्वारा। यानी पूरा का पूरा जो सीन था इलेक्शन का वो कोविड नाइन्टीन में छाया हुआ था। टुवर्ड्स द एंड, एक कब ज़्यादा बढ़ गया, समाप्ति की ओर जब था, क्या समाप्ति की ओर था, agonisingly staggered phases of voting, यानी वोटिंग का जो आखिरी फेज है, स्टैगर्ड का मतलब होता है डिवाइडेड होना, स्टेज कह सकते हो, चरण कह सकते हो। यानी जो चरण था इलेक्शन का वो आखिरी जो पेनफुल, एगोनिसिंगली का मतलब होता है पेनफुल, पेनफुल जो चरण थे, जो कि आखिरी चरण थे, उस दरमियान कोविड नाइन्टीन का पूरी तरह से कब्जा हो गया था, पूरी तरह से बोल बाला हो गया था, ये बतलाने की कोशिश की जा रही है। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है द इलेक्शन स्पेक्टिकल, जो उसकी जो दृश्य थे, सीन थे, वो पूरी तरह से कोविड नाइन्टीन के द्वारा कब्जा कर लिया गया था। खास करके जो तो end of the agonisingly, agonisingly का मतलब पेनफुल, स्टेगर्ड का मतलब स्टेजेस बटा हुआ जो फेजेस था वोटिंग के उस दौरान। आगे बढ़ते हैं। द करेंट मतलब जो अभी चल रहा है, साइकिल क्रम, has added to, add to एक फ्रेज होता है जिसका मतलब होता है increase कर देना और उसको बढ़ा देना, escalate कर देना। तो जो अभी प्रेजेंट का जो क्रम है, साइकिल है, हैज़ एडेड टू मतलब increase कर दिया है a growing list of concerns, जो बढ़ता हुआ एक चिंताओं का जो लिस्ट है उसको और बढ़ा दिया है। दैट हैव इमर्ज्ड, जो कि देखिए दैट यहाँ पे लगा हुआ है रिलेटिव प्रोनाउन और कंसर्न्स इसके पहले आया है, इसकी वजह से यहाँ पे हैव लगा है क्योंकि ये इसका एंटीसीडेंट का लाएगा और एंटीसीडेंट के अनुसार वर्ब का यूज़ होता है। दैट हैव इमर्ज्ड जो कि सामने आया है रिगार्डिंग इलेक्शन, वो किसके बारे में है, इलेक्शन के बारे में है। In India in recent years, हाल फिलहाल के सालों में जो चुनाव हुए हैं उसके बारे में ये चिंता को, जो अभी प्रेजेंट का जो सिचुएशन है, साइकिल है, क्रम है, वो एक चिंता का विषय बन चुका है, चिंता को और ग्रो कर दिया है। वो चिंता किस विषय में है, जो हाल फिलहाल में इलेक्शंस हो रहे हैं, हाल फिलहाल के जो साल में इलेक्शंस हुए हैं उसके बारे में चिंताएं हैं। चिंता क्या है देखते हैं आगे। If electoral bond, electoral bond उसको कहते हैं जो कि एक तरह का बॉन्ड होता है जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति अगर किसी particular पार्टी को सपोर्ट करना चाहता है तो फंड के माध्यम से उसको सपोर्ट करता है इस बॉन्ड के माध्यम से। तो ये कहा गया कि if electoral bond bonds for making contributions to political parties, वो इलेक्टोरल इलेक्टोरल बॉन्ड जो हो, किसके लिए होते हैं? कंट्रीब्यूशंस करने के लिए, जो चंदा देने के लिए होते हैं किसको? पॉलिटिकल पार्टीज़ को। Emerged as an opaque instrument, जो सामने आया है किस रूप में? एक ओपेक। ओपेक का मतलब होता है जो कोई क्लियर नहीं होता है, अस्पष्ट जिसको बोलते हैं, नॉन ट्रांसपेरेंट कह सकते हो, के रूप में आया है। यानी जो चंदा दिए जाते हैं पार्टीज़ को उसको सार्वजनिक नहीं किया जाता है, वो एम्बिगुअस रहता है, अनक्लियर रहता है, ये कहना चाह रहा है। Well before the current round of elections, elections के जो राउंड हुए हैं उसके पहले जो चंदा मिलता है पार्टीज़ को इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से, वो क्या है? ओपेक है। ओपेक का मतलब जो स्पष्ट नहीं है। ये जो बात है a serious cause of worry, ये बहुत बड़ा गंभीर चिंता का विषय है। Through all the eight phases has been persistent, और ये जो बातें देखी गई आठों फेजेस के दौरान persistent का मतलब कंटिन्यू रहा। Persistent doubts over the fairness and autonomy of the Election Commission of India. और ये जो आठ फेजेस के चुनाव हुए उस दौरान ये जो डाउट था वो persistent था, लगातार था। और ये डाउट किस पे था? तो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो fairness है, fairness का मतलब होता है इम्पार्शियल, निष्पक्षता, और ऑटोनॉमी का मतलब स्वतंत्रता के ऊपर एक तरह का ये क्या है, डाउट उत्पन्न करता है, एक तरह का एक शक उत्पन्न करता है। यानी कहना ये चाह रहा है लेखक कि पूरे इलेक्शन कैंपेन के दौरान, पूरे इलेक्शन जो आठ फेजेस में हुए उसमें जो पार्टियों को जो चंदे मिले इलेक्टोरल बोर्ड बॉन्ड के माध्यम से, उसके प्रति जो अस्पष्टता दिखाई गई, जो कि डाउट उत्पन्न करता है किसके प्रति, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो fairness है यानी निष्पक्षता है और उसकी जो ऑटोनॉमी है, स्वतंत्रता है, फ्रीडम है, उसके ऊपर डाउट उत्पन्न करता है। आगे है the ECI, Election Commission of India made unprecedented, unprecedented का मतलब होता है which has never happened before और एक्सपीरियंस बिफोर, जिसको पहले कभी भी एक्सपीरियंस नहीं किया गया हो, जिसको हिंदी में अभूतपूर्व, अभूतपूर्व बोलते हैं। तो मेड अनप्रेसिडेंटेड सीजर्स, सीजर्स का मतलब जब्त करना, यानी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रत्याशित रूप से सीजर्स यानी कि जो जब्त किए, क्या जब्त किए, of cash and other items, और दूसरे items that were meant to be used, जिसका यूज किया जाना था किसके लिए, टू इन्फ्लुएंस वोटर्स, वोटर्स को इन्फ्लुएंस करने के लिए, उसको अपने पक्ष में करने के लिए। यानी कहना यहाँ पे ये चाह रहा है कि हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा अप्रत्याशित रूप से कैश को जब्त किया गया, साथ ही कुछ आइटम्स को जब्त किया गया था जिसका इस्तेमाल किया जाने, किया जाना था वोटर्स को लुभाने के लिए।
In the absence of a party wise breakup, in the absence of मतलब होता है without, without a party wise breakup, breakup का मतलब होता है डिवाइड करना उसको, ऑफ सच प्रिवेंटिव मेजर्स, इस तरह के जो सुरक्षात्मक कदम थे, प्रिवेंटिव मेजर्स थे, parties oppose to the Bharatiya Janata parties, वो ऐसी पार्टीज जो कि अपोज्ड थी, मतलब खिलाफ थी किसके, द भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी के, यानी वैसी पार्टीज जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ थी, हैव एलिज्ड, एलिज्ड का मतलब क्या होता है, आरोप लगाना, दैट यानी claim किया कि that they were specially targeted in search operations, यानी वैसी पार्टियां जो कि बीजेपी के खिलाफ थी, उन्होंने आरोप ये लगाया कि उन्हें जानबूझकर यानी खास करके उनको टारगेट किया जा रहा है इस सर्च ऑपरेशंस में, यानी जो बीजेपी पार्टी है उसको सर्च ऑपरेशन में शामिल नहीं किया जा रहा है, यानी उसके ऊपर कोई किसी तरह का कोई दबाव नहीं बनाया जा रहा है। वहीं जो वैसी पार्टियां जो नॉन बीजेपी हैं उनके ऊपर जानबूझ करके टारगेट किया जा रहा है, उनको सर्च ऑपरेशन में शामिल किया जा रहा है। The selective eagerness of the central agencies, यानी जो सेंट्रल एजेंसीज हैं जैसे एन आई ए वगैरह हो गया, उसकी जो eagerness है, उत्सुकता है, वो selective है, किसी particular पार्टी को लेकर के है। In investigating crimes turns up the heat on BJP state governments and parties, यानी जो उसको इन्वेस्ट करना, इन्वेस्टिगेट करना वैसे पार्टीज़ को, selective पार्टीज़ को, has turn up the heat on, turn up a heat, the heat on एक फ्रेज होता है जिसका मतलब होता है कि pressurize करना, जो को pressure में डाल दिया है किसको, नन, जो नॉन बीजेपी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनको, यानी उसके ऊपर दबाव बना दिया है, pressure डाल दिया है। Turn up the heat on का मतलब होता है टू pressurize समवन। तो जो वैसी पार्टी जो नॉन बीजेपी स्टेट की गवर्नमेंट है या पार्टीज हैं उनके ऊपर दबाव उत्पन्न कर दिया गया है। And during election, and during elections this raise the possibility of tilting the balance, tilting the balance in the context. Tilt the balance का मतलब पहले समझिए। टिल्ट द बैलेंस का मतलब होता है कि कुछ ऐसा कदम उठाना, कुछ ऐसा चेंज लाना, बैलेंस में, सिचुएशन में चेंज लाना जिसकी वजह से किसी एक पार्टी को फ़ायदा पहुंचता हो, उसको बोलते हैं टिल्टिंग द बैलेंस। यानी कहना ये चाह रहा है, लेखक कहना ये चाह रहे हैं कि जो selective eagerness है सेंट्रल एजेंसीज का, खासकर वो ऐसे पार्टीज़ के प्रति जो नॉन बीजेपी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं या फिर पार्टीज़ हैं उनके प्रति जो selective होकर के जो उन पे कदम, उनके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है, ये शो करता है कि जो जितने भी एजेंसीज हैं या फिर इलेक्शन कमीशंस हैं वो क्या कर रहे हैं, वो कुछ ऐसा सिचुएशन में चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे कि बीजेपी को फ़ायदा हो जाए, यानी वो एक particular पार्टी को फ़ायदा हो जाए, ये कहना चाह रहा। आगे बढ़ा जाए। Free, fair and periodic elections are an essential feature of democracy. Free मतलब सबके लिए हो, फेयर का मतलब होता है जस्टिफिकेबल, यानी जो जस्टिफाई करता हो, यानी फेयर का मतलब निष्पक्ष। अपीरियोडिक एक खास समय के साथ इलेक्शन जो होते हैं वो एक इसेंशियल फीचर है, गुण है किस चीज़ का, डेमोक्रेसी का। डेमोक्रेसी मतलब होता है लोकतंत्र का, यानी लोकतंत्र की खूबसूरती कहाँ निहित होती है, जो फ्री हो, फेयर हो और पीरियोडिक इलेक्शन में होती है। Elections are ultimate opportunity, elections जो होते हैं वो एक अल्टीमेट अपॉर्चुनिटी होते हैं किन के लिए, फॉर द पीपल, लोगों के लिए एक मौका होता है to hold their elected representatives accountable. जिनको वो चुने थे, जिनको उन्होंने चुना था, उसको जिम्मेवार ठहराने का एक मौका होता है इलेक्शन। यानी जब इलेक्शन होते हैं तब ही जनता जो है वो आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू होता है, जनता उस पर आरोप लगाती है कि आपने कुछ नहीं किया मेरे लिए, या क्या नहीं किया, क्या किया। यानी इलेक्शन एक माध्यम होता है जिसके द्वारा एक मौका मिलता है पब्लिक को कि वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को जिसको उन्होंने चुना था उनको किसी काम के लिए, कोई भी चीज़ के लिए क्या ठहराएं, जिम्मेवार ठहराएं। Election cycles are usually not disrupted. जो इलेक्शन के जो साइकिल्स होते हैं, क्रम होते हैं, जो उनका सिलसिला होता है, साधारणतः डिसरप्ट नहीं होते हैं, यानी उस पर रोक नहीं लगाया जा सकता, उसको डिस्टर्ब नहीं किया जाता है। Even in challenging situations, challenging situations रहते हैं, इसके बावजूद भी इसको रोका नहीं जा सकता है, इलेक्शन चलता ही रहता है, इसका एक पीरियड है। फॉर दिस रीजन, इस कारण से, आयरनिकली, आयरनिकली का मतलब होता है विडंबना जिसको बोलते हैं, paradoxically elections can also be easily manipulated into an easy escape route from accountability. इसलिए इलेक्शन को इस रूप में भी देखा जा सकता है कि एक उसको आसानी से मैनिपुलेट किया जा सकता है। मैनिपुलेट करना का मतलब होता है डिस्टॉर्ट करना, यानी तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा सकता है। किस रूप में, कि एक इजी एस्केप रूट है। इजी एस्केप रूट का मतलब होता है कि जिसको से वैसा रूट जिससे आप भाग बच करके निकल सकते हैं, यानी एक ऐसा माध्यम है जिसके मा-, जिसके द्वारा आप अपनी अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने का एक रास्ता ढूंढ सकते हैं। This set of assembly elections, जो इस असेंबली इलेक्शंस हुए in the midst of a pandemic, pandemic का मतलब होता है महामारी, वैश्विक महामारी के बीच में जो इलेक्शंस हुए चार राज्यों में, डिड नॉट जनरेट, जो कि जनरेट नहीं करता है, उत्पन्न नहीं करता है, any meaningful debate on health, public health and और अकाउंटेबिलिटी। सोचिए कितना कितनी बड़ी बात यहाँ पे कही जा रही है कि जो खास करके जो इलेक्शंस हुए उस दौर में, उस दौर में जहाँ पे अभी पैंडेमिक जो है कोरोना वायरस का ही कब्ज़ा है, और उस समय में भी कोई भी ऐसा पब्लिक डिबेट नहीं देखने को मिला जो कि पब्लिक हेल्थ के बारे में बात करता है और उसके प्रति आपकी क्या अकाउंटेबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके बारे में डिबेट में बात की जाती है। यानी पूरा का पूरा जो मैटर हुआ, जय श्री राम, कम्युनल हो गया, रीजनल हो गया, लेकिन कहीं भी ऐसा कोई डिबेट देखने को नहीं मिला जिसमें जो लीडर्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, वो डिबेट कर रहे हैं किस मुद्दे पे, पब्लिक हेल्थ के मुद्दे पे, वो भी तब जब पूरे देश में कोविड नाइन्टीन का ही बोलबाला है, जिसकी वजह से कई लोगों की जान जा रही है। इसके बावजूद भी पूरे इलेक्शन के दौरान ये देखने को नहीं मिला। By denying the crisis in action and messaging, political parties contributed to the current surge in infe-, infections. इसको नज़रअंदाज करके, जो अभी क्राइसिस देखने को मिल रहा है उसको नज़रअंदाज करके जो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने क्या कर दिया, कंट्रीब्यूट टू का मतलब और योगदान दिया है किस चीज़ में, तो the current surge in infections, infection में जो तेज़ी आई है, सर्ज का मतलब बढ़ोतरी हुई है, उसमें इन्होंने और कंट्रीब्यूट कर दिया है। यानी कुछ किया तो नहीं, लेकिन इसको इग्नोर किया, और इग्नोर करने का वजह यह हुआ कि इसमें और तेज़ी आई। द बीजेपी वाज particularly, खास करके अगर बीजेपी की बात करें, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया अगर हैं जो इतना इरिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं तो और बात ही नहीं कही जा सकती है, तो इसलिए इशारा किया गया यहाँ पे the BJP was particularly irresponsible organising huge rallies. खासकर जो बीजेपी है वो बहुत ज़्यादा इरिस्पॉन्सिबल देखने को उसको मिला कि बड़े-बड़े रैली ऑर्गेनाइज करने में। यानी आप रूलिंग पार्टीज हैं, पार्टी हैं देश के, और आप जब सारे प्रोटोकॉल की धज्जियाँ उड़ा दोगे तो दूसरे पार्टीज़ तो करेंगे ही आपकी कॉपी, और आपकी अगर आपके पास अच्छे अच्छे लीडर्स हैं तो ज़्यादा संख्या में लोग एकत्रित होंगे। अगर पीएम मोदी की ही बात की जाए तो अगर वो कहीं भी जाएंगे तो ज़्यादा लोग वहाँ पे एकत्रित होंगे। ऐसे केस में ह्यूज रैलीज होगी, और ह्यूज रैलीज होगी तो उसका परिणाम सामने है हमारे पास। तो वही कहा जा रहा है कि जब बीजेपी खास करके इररिस्पॉन्सिबल नज़र आई बड़े-बड़े रैली ऑर्गेनाइज करने में with people violating the mandatory health protocol, और उस लो-, वे लोग ऐसे भी थे, साथ ही साथ कुछ ऐसे लोग भी देखने को मिले कि जो प्रोटोकॉल होता है हेल्थ प्रोटोकॉल उसको वायलेट कर, प्रोटोकॉल का मतलब है सेट ऑफ रूल्स और कंडक्ट्स, उसको भी उल्लंघन, उसका उल्लंघन करते नजर आए। The spike in infections, spike का मतलब होता है वृद्धि, इन इन्फेक्शंस, इन्फेक्शन में जो वृद्धि हुई, from that is already beginning, और उसी से शुरुआत हो गई थी।
कंसिडरिंग द अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन, अभूतपूर्व सिचुएशन को कंसीडर करते हुए, ध्यान में रखते हुए, the pandemic, these election should have been a quick affair. Pandemic को ध्यान में रखते हुए ये जो इलेक्शंस हुए, कल भी हम लोगों ने बात की थी कि इसको कम चरणों में करके किया जा सकता था, यानी इसको जल्दी से समाप्त किया जा सकता था विथ लिमिटेड कैंपेनिंग, और इसके साथ ही इसके जो कैंपेनिंग हो रही थी, चुनाव प्रचार हो रहे थे, उसको लिमिटेड रखा जा सकता था। यानी कहना ये लेखक चाह रहे हैं कि इस इलेक्शन को बहुत जल्द ही समाप्त किया जाना चाहिए था और एक लिमिटेड कैंपेनिंग का ही प्रावधान होना चाहिए था। व्हाट हैपेंड वाज अपोजिट, लेकिन जो हुआ वो बिल्कुल ही जो बोला गया उससे अपोजिट हुआ। मैसिव रैलीज हुई और जिस that contributed even after COVID nineteen numbers began to grow exponentially. ये तब हुआ जब कोविड नाइन्टीन के जो नंबर्स थे, केसेस थे, वो वृद्धि करना शुरू हो गए थे और भी रैपिडली। एक्सपोन ए वर्ड का मतलब नोट कर लीजिएगा, एक्सपोनेंशियली का मतलब होता है रैपिडली, स्विफ्टली, यानी बहुत तेज़ी से जब कोविड नाइन्टीन के नंबर्स बढ़ रहे थे उस समय ऐसे बड़े-बड़े रैलीज हो रहे थे और दिन भर, खासकर मैं क्या बोलूँ उसमें तो आप भी देख रहे हो कि बड़े-बड़े लीडर्स शामिल हैं जो जिनके ऊपर देश का पूरा कार्यभार है, और वो ऐसे लोग अगर इतना इरेस्पॉन्सि-, इरेस्पॉन्सिबल होकर के रैलीज करेंगे, पब्लिक मीटिंग्स करेंगे, तो ऐसे केसेस में तो कहना ही क्या है। तो these assembly elections would most likely to be remembered for worsening a health crisis than for heralding political change. ये जो असेंबली इलेक्शन हुए, विधानसभा के जो चुनाव हुए, वुड मोस्ट लाइकली, ऐसा संभावित है कि विल बी रिमेंबर्ड, इसको याद किया जाएगा। किस लिए? कि जो हेल्थ क्राइसिस था उसको और वर्स करने के लिए, यानी और उसको बदतर करने के लिए जाना जाएगा। देन किसके अपेक्षा? हेराल्डिंग पॉलिटिकल चेंज। हेराल्ड का मतलब होता है उसमें increase करना, पॉलिटिकल चेंज लाने के लिए नहीं, इसको हेल्थ की सिचुएशन को और ख़राब करने के लिए जाना जाएगा इस चुनाव को। द नेचर ऑफ रिजल्ट्स, जो रिजल्ट की जो बात है, to be announced on May two, यानी दो मई को अनाउंस हो जाएगा। विल लाइकली, ऐसा संभावना है, पेल, पेल का मतलब होता है फीका रहेगा, before the magnitude of the unfolding crisis. Unfolding मतलब जो बढ़ता हुआ क्राइसिस के बीच में जो इसकी मैग्नीट्यूड रहेगी, जिसका इफेक्ट रहेगा, वो फीका रहेगा। यानी जो चुनाव के रिजल्ट तो आएंगे, लेकिन जिस मैग्नीट्यूड के साथ, जिस जोश और उमंग के साथ इसको सेलिब्रेट करने की बात होती, वो देखने को नहीं मिलेगा, ये फीका नज़र आएगा। किसकी वजह से? जो अनफोल्डिंग, अनफोल्डिंग का मतलब ऐसी क्राइसिस जो अभी चल रहा है, जिसको आपको रोक नहीं पाए, उस क्राइसिस के बीच में जो रिजल्ट आएँगे वो फीका नज़र आएँगे, ये कहना चाह रहा है लेखक। यानी एक और तो आपने देखा कि कई रैलीज ऑर्गेनाइज हुए जो कि बहुत लंबे समय तक चलता रहा, और दूसरी ओर बड़े-बड़े बात किए गए कि कैसे हम लोग इसको कंटेन कर सकते हैं, रोक सकते हैं, कर्ब कर सकते हैं। उसका असर आज देखने को मिल रहा है हम लोगों को कि जो हेल्थ की जो सिचुएशन है वो पूरी, पूरी तरह से डिटेरियोरेट हो गई है, पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। फिर भी ये इलेक्शन है, लोकतंत्र है और सबको इसमें पार्टिसिपेट करना ही चाहिए। चलिए आज का editorial हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले editorial में। आप इसको ज़रूर से पढ़िए क्योंकि जो मेहनत मेरी लग रही है उसका एक सार्थक उपयोग हो आपके द्वारा। यही मेरी विश है। That's all for today.